अरे हरिया भैया, आपने सुना पड़ोस के गणेश भैया ने केवल एक एकड़ में ही ढाई से तीन लाख तक का मुनाफा कमा लिया, वो भी तरबूज की खेती करके।
अरे भैया तुम भी आ गए इनकी चाल में, ऐसा क्या कुछ हो रहा है? ऐसी फसलें अगर पकने लगी तो हम किसानों का तो उद्धार हो जाएगा। और tarbuj ki kheti, हमें तो इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, हम कैसे करेंगे तरबूज की खेती यार। ओ किसान भाइयों, अब आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका अपना किसान भाई आ चुका है तरबूज की खेती के बारे में संपूर्ण नॉलेज के साथ। जी हाँ, इस खेती को करके आप लंबा मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाइयों, तरबूज की खेती आजकल बहुत चर्चाओं में रहती है, क्योंकि एक तो इसका भाव अधिक मिल जाता है, एक तो इसका उत्पादन भी बहुत अच्छा है, और दूसरी बात यह है कि ये कम समय की फसल है, केवल छः महीनों में ही आपको तरबूज देखने को मिल जाएंगे। तो किसान भाइयों, अब देर किस बात की, शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि अगर हमारा किसान एक एकड़ में तरबूज की खेती करना चाहता है तो उन्हें किन किन बिंदुओं पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना होता है। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा आता है मिट्टी और समय। जी हाँ, मिट्टी कैसी होनी चाहिए, मिट्टी का पीएच मान क्या होना चाहिए, और दूसरी बात ये कि सही समय क्या है बुआई या कटाई का। ये पहला पॉइंट हमारा। दूसरा पॉइंट हमारा आ जाता है कि इसमें लागत कितनी लगने वाली है। जी हाँ, कितनी लागत आएगी तरबूज की एक एकड़ खेती करने में। और अगर हम बात करते हैं तीसरे पॉइंट की, तो हमें एक एकड़ में उत्पादन कितना मिलने वाला है। चौथा पॉइंट है हमारा आमदनी, हमें पूरा माल बेचने के बाद कितनी आमदनी टोटल मिलने वाली है। और उसके बाद आता है हमारा पांचवा पॉइंट, यानी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कि हमें ये सब करने के बाद मुनाफा कितना मिलने वाला है। जी हाँ, ये पांच पॉइंट हैं, इन पर हम सबसे ज़्यादा ध्यान रखेंगे और इसी को लेकर बात करेंगे कि आपको किस तरीके से, किस मैनेजमेंट के साथ तरबूज की खेती करनी है ताकि कम से कम लागत आए और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा आए। तो चलिए किसान भाइयों, जानते हैं पहला पॉइंट, मिट्टी और सही समय।
तो अब पहले बात करते हैं मिट्टी की। मिट्टी में ज़रूरत के जितने भी पोषक तत्व होते हैं उनकी मात्रा पूर्ण रूप में होनी चाहिए। मिट्टी का पीएच मान भी साढ़े छः से लेकर सात के मध्य होना चाहिए। मिट्टी में पिछले एक साल पहले ही गोबर का खाद डाला होना चाहिए, यानी कि ये तीन चार चीज़ें मिलती हैं तब मिट्टी एकदम उपजाऊ बनती है और यही चीज़ें यहाँ पर आपकी tarbuj ki fasal को और ज़्यादा ग्रो करने में मदद करेगी।
बात करते हैं सही समय की, तो सही समय tarbuj ki fasal के लिए जो सबसे अच्छा समय होता है किसान भाइयों, वो फरवरी का होता है। लेकिन आप अगेती खेती करना चाहते हैं तरबूज की तो आप दिसंबर के अंतिम सप्ताह में कर सकते हैं, या फिर आप पिछेती खेती करना चाहते हैं तो आप मार्च के अंतिम सप्ताह में इसकी बुआई कर सकते हैं। ये छः महीने की फसल होती है किसान भाई। किसान भाइयों, अब बात करते हैं अपने तीसरे पॉइंट यानी लागत के बारे में। आखिर कितनी लागत आएगी हमें एक एकड़ के तरबूज की खेती में, मतलब कट बुआई से लेकर कटाई तक कितना खर्च टोटल आ जाएगा वो जोड़ लेते हैं थोड़ा। तो सबसे पहले आप बीज की बात करें तो बीज आपको
एक एकड़ में 300 से साढ़े तीन सौ ग्राम लग सकता है। अगर आप मैं बात करूं तो सागर सीड्स नाम की एक कंपनी है जिसका 50 ग्राम का एक पैकेट तेरह सौ रुपये का आता है और आपको इसके सात पैकेट लग सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप सात को यहाँ पर तेरह सौ से गुणा करेंगे तो आपको नौ हज़ार एक सौ के करीब आपको खर्च दिखाई देगा। खेत की तैयारी की तो खेत की तैयारी करने में आपको लगभग चार से साढ़े चार हज़ार तक का खर्च आ सकता है। आगे बात करते हैं पेड़ मेकर की। जी हाँ, पेड़ मेकर बनाने का भी आपको कुल खर्च आठ सौ से साढ़े आठ सौ के मध्य आ सकता है। किसान भाइयों, अगर हम बात करते हैं मल्चिंग पेपर की, मल्चिंग पेपर लगाने या बिछाने का भी आपको लगभग बारह हज़ार तक लागत या फिर उसमें खर्च आ सकता है। किसान भाइयों, आपको भले ही मल्चिंग पेपर का ये खर्च अभी फालतू लग रहा हो, लेकिन मल्चिंग पेपर के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं जो कि आपकी उत्पादन बढ़ा देंगे, साथ में खरपतवार में नियंत्रण होगा और जो खाद होगा खरपतवार ना उगने की वजह से वो सीधा पौधे को लगेगा, ना कि खरपतवार को, जिससे कि आपकी यहाँ पर फसल में बढ़ाव देखने को मिलेगा और आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा होगा। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि यहाँ पर आपको दवाइयों का कैसा छिड़काव करना होगा और उसमें खर्च कितना आएगा। तो किसान भाइयों, यहाँ।